क्वेश्चन नंबर नाइन सी, प्रारंभिक रूपांतरण लिखिए। Write down elementary operation. Elementary operation को लिखना है, क्या होता है। फर्स्ट है interchange of any two row या तो फिर कॉलम, आर आई जे से निरूपित करते हैं। दो स्तंभों की अदला बदली या फिर दो पंक्तियों की अदला बदली, इसको कहते हैं first law of elementary operation. देखते हैं कैसे होगा। जैसे कि two four six, two zero nine, five six seven, ये कोई मैट्रिक्स है। फर्स्ट नंबर ये है कि किसी भी स्तंभ या तो फिर पंक्ति को हम क्या करेंगे, इंटरचेंज करेंगे। किसी भी रो या तो फिर कॉलम को हम क्या करेंगे, इंटरचेंज करेंगे। हम इंटरचेंज करते हैं, आर वन को आर टू के प्लेस पर ले जाते हैं और आर टू को आर वन के प्लेस पर ले जाते हैं। ये आर वन है, ये आर टू है, ये आर थ्री है। आर वन को आर टू के प्लेस पर ले जाते हैं और ये आर टू को आर वन के प्लेस पर ले जाते हैं, तो हमें मिलेगा two zero nine, two zero nine, two four six नीचे आ जाएगा, two four six, five six seven, five six seven. ये हम आर वन और आर टू को इंटरचेंज किए हैं, ये elementary operation कहलाता है। ये किसके लिए है, रो के लिए है। सेम हम कॉलम के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। Two three seven, five eight seven, three zero nine, ये कोई मैट्रिक्स है। इसमें हम एक ऑपरेशन अप्लाई करते हैं सी वन पर, कॉलम वन पर, सॉरी कॉलम वन को हम कॉलम टू के प्लेस पर ले जाते हैं और कॉलम टू को कॉलम वन के प्लेस पर ले जाते हैं, तो हमें मिलेगा ये सी टू है और ये सी वन है। ये जो सी वन है इसको सी टू के प्लेस पर ले जाते हैं टू फाइव थ्री, और जो सी टू है उसको सी वन के प्लेस पर ले आते हैं three eight zero seven seven nine. ऐसा हम कर सकते हैं। ये elementary operation कहलाता है। ये फर्स्ट elementary operation है का एग्जाम्पल है। सेकेंड देखते हैं। सेकेंड elementary operation कहता है multiplication of any two row या तो फिर column by any non zero scalar. ये स्केलर क्या होता है, नॉन जीरो क्या होता है और ये स्केलर क्या होता है। नॉन जीरो, जीरो नहीं होना चाहिए। जीरो के अलावा आप one two half three by two आप ले सकते हो। आप स्केलर क्या होंगे, स्केलर जैसे कि one two half three by two ये आप ले सकते हैं scalar quantity. Three zero two four five six two two three, सेकेंड, किसी भी रो को हम क्या कर सकते हैं, नॉन जीरो नंबर से हम क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं। जैसे कि ये रो टू है, रो टू में हम रो टू इंटू क्या कर दें, थ्री से इंटू कर दें तो हमें मिल जाएगा three zero two, two two three, ये चेंज होने वाली नहीं है। Are to में हम ऑपरेशन अप्लाई कर रहे हैं, थ्री से इंटू कर रहे हैं, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, एटीन। तो ये ऐसा हम कर सकते हैं। ये कहता है सेकेंड elementary operations का लॉ कहता है। सेकेंड elementary operations किसी भी रो में हम क्या कर सकते हैं, किसी भी स्केलर क्वांटिटी का इंटू कर सकते हैं, बट वो स्केलर क्वांटिटी क्या होनी चाहिए, स्केलर होनी चाहिए, जीरो नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर हम जीरो से इंटू नहीं कर सकते, जीरो से इंटू हमको नहीं करना है, किसी भी स्केलर क्वांटिटी से हम इंटू कर सकते हैं, चाहे तो हाफ से भी इंटू कर सकते हैं, टू से भी, थ्री बाई टू से भी कर सकते हैं। सेम लॉ कॉलम के लिए भी, किसी भी कॉलम को हम इंटरचेंज कर सकते हैं। सी टू को सी थ्री के प्लेस पर ले जाते हैं और सी थ्री को सी टू के प्लेस पर ले आते हैं। थ्री टू टू, ये सी थ्री है, सी थ्री है और ये क्या है, सी टू है। इसको इसके प्लेस पर ले आते हैं, zero seven five four three eight. ये सेकेंड elementary operations का लॉ कहता है कि किसी भी रो या कॉलम को हम किसी भी नॉन जीरो स्केलर क्वांटिटी से क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। थर्ड, थर्ड लॉ कहता है addition of one row of another row. किसी भी एक रो को किसी अनदर दूसरे रो से ऐड कर सकते हैं, multiplication by any non zero scalar. इस, इस कहने, इसका कहने का मतलब ये है किसी भी एक पंक्ति या स्तंभ में अन्य पंक्ति या स्तंभ को के से गुणा कर जोड़ने की संक्रिया। जैसे three two zero five seven six one two three, ये आर वन है, ये are to है और ये आर थ्री है। हम एक ऑपरेशन अप्लाई करते हैं are to में, are to और प्लस करते हैं टू इंटू आर थ्री। किसी भी एक रो को दूसरे रो, रो से ऐड करना है, बट दूसरे रो में हम क्या करेंगे, आ, किसी भी स्केलर क्वांटिटी का मल्टीप्लाई करके हम क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। लेकिन ये जो है ये ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए और ये क्या होना चाहिए, स्केलर क्वांटिटी होनी चाहिए। Half, three by two, two, five, कुछ भी स्केलर क्वांटिटी होनी चाहिए, बट ज़ीरो नहीं होनी चाहिए। तो हमें क्या मिलेगा, three two zero वन टू थ्री, देखिए are to है तो इधर भी are to लिखेंगे, प्लस टू से इंटू करना है किसमें, आर थ्री में, रो थ्री में टू से इंटू करना है, इस ऊपर ले जा करके क्या कर देना है, ऐड कर देना है। इसमें टू से इंटू करेंगे और इधर ले जा करके क्या कर देना है, ऐड कर देंगे। टू वन ज़ा टू और फाइव और टू क्या हो जाएगा ये सेवन। इधर टू से इंटू करेंगे, इधर ले जा करके क्या कर देना है, ऐड कर देना है। टू टू ज़ा फोर और सेवन कितना आ जाएगा, इलेवन। टू से इंटू करेंगे, इधर ले जा करके ऐड कर देंगे। थ्री टू ज़ा सिक्स और सिक्स कितना आ जाएगा ये ट्वेल्व आ जाएगा। तो ये थर्ड elementary operations का लॉ कहता है। थर्ड रूल ये है कि हम किसी भी टू रो को किसी भी स्केलर क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करके ऐड कर सकते हैं। सेम रूल कॉलम के लिए भी अप्लाई होगा। Three two zero five seven six one two three. इसमें हम एक ऑपरेशन अप्लाई करते हैं सी वन में, सी वन प्लस क्या कर दें, टू इंटू सी टू कर दें, तो हमें क्या मिलेगा, सी वन पर किए हैं तो इधर भी क्या लिखना पड़ेगा, सी वन। इसमें टू से इंटू करेंगे और इधर ला करके क्या कर देना है, ऐड कर देना है। टू टू ज़ा फोर और थ्री कितना हो जाएगा, सेवन। इधर टू से इंटू करना है, इधर ला करके ऐड कर देना है। सेवन टू ज़ा फोर्टीन और फाइव कितना हो जाएगा, नाइनटीन। ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर और वन कितना, फाइव। बाकी एज it is रहेगा two seven two zero six three. तो ये ऑपरेशन हम अप्लाई कर सकते हैं। ये थर्ड रूल कहता है elementary operations का। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा आ, elementary operations क्या होता है। इंट्रो पार्ट में भी हम बताए हैं कि elementary operations क्या होता है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं।